हेलो अब्रीवन मोस्ट वेलकम है स्वागत है आप सभी का स्टार के स्टेडी पॉइंट में दोस्तों आज इस वीडियो में लेकर के आया है यानि जी वीडियान का हम लोग मॉडल सेट प्रैक्टिस कर रहे थे यह आप लोग को न्यू मॉडल सेट है दो हजार बाइस का जो की न्यू पैटर्ण अधारी है और इंटरमीडियेट के छाठ चात्रह के लिए काफी इंपर्टेंट कुश्चन है इस मॉडल सेट में जो भी बच्चे यह फाइव मॉडल सेट को प्रैक्टिस कर लेते हैं तो इसमें से एक भी कुश्चन आप लोग को बाहर आने वाला नहीं एक्जाम में तो जो भी छात्र छात्रह इंटरमीडियेट के और 2022 में एक्जाम देना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर कर लीजिए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के लिए वेबसाइट काफी हलफूल लेगा सब्सक्राइब कर वाएंगे जो की 2022 का न्यू मॉडल सेट है ठीक है तो हम लोग आज कहां से कुश्चन प्रैक्टिस करेंगे फिप्टी वन से सेवेंटी तक और यह सेवेंटी कुश्चन का आप लोग का एक सेट है इसी तरह से हम लोग सारे सेट को प्रैक्टिस करेंगे और बहुत सारे मैं कर बाद चुकी हूं तो जो भी बच्चे पिसला वीडियो नहीं देखे वो जरूर देख लिजेगा इसमें काफी सारे कुश्चन इंपोर्टेंट है ठीक है अभी हम लोग हिंदी मेडियम में कर रहें कुछ बच्चे कहना है कि मैं इंग्लिस में प्रोवाइड कीजिए तो जब हिंदी का खतम हो जाएगा सारे सेट तो अब हम लोग इंग्लिस में भी इसको कवर करेंगे ठीक है तो को क्या कहते हैं यानि जीन, फिनो टाइप, जीनो टाइप या एलील इसका राइट आंसर हो जाएगा 41 का डी एलील नेक्स्ट क्वेश्चन है 42 नमबर कि F1 PD के संक्रन पौधे को जब सम्यूग जीप और प्रभावी जनक से क्रॉस कराया जाता है तो इसे क्या कहते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा बी टेस्ट क्रोस नेक्स्ट क्वेश्चन है 43 नमबर विभीन परकार के RNA से प्रोटीन संसलेशन की क्रिया को क्या कहते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ट्रांसलेशन नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 नमबर कि आगरा इस्तित विश्व प्रसी ताज महल को मुक्त किस गैस से खत्रा है तो किस गैस से खत्रा है इसका राइट आंसर सी हो जाएगा 46 नमबर भूर्ण कोस की गुत्पति की हेलो बच्चो पढ़ाई में डॉट साते हैं घवराइए मत सबका सुलूशन है डॉट नट अगर आप किसी भी सवाल में अटग गए हो या आपसे स्वल्ब नहीं हो पा रहा है बस आपको उस कोश्चन का फोटो लेना है इस कोश्च जवाब मिलेगा डॉट नट अपर या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो फिजिक्स क्रॉनेश्ट्री मायत सैंस आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डॉट नट पर साथ ही अब डॉट नट अपर पढ़िए कोटा के बेस्ट फेकल्टी से जैसे जीवी सर एने सर बुहलता का जीन पाया जाता यानि एक्स क्रोमोजोम पर या लिंग निर्धार्नी क्रोमोजोम पर या और लिंग क्रोमोजोम पर इसका राइट अंसर हो जाएगा भी वाई क्रोमोजोम पर नेक्स्ट कोश्चन है 49 नंबर केवल अफिरका में ही पाया जाते हैं जिराफ जे निम्नांकित में कल्यान सोना किसका किस्म है यानि धान की गेहूं की मक्का की या मटर की इसका राइट आंसर हो जाएगा भी गेहूं की नेक्स्ट कोश्चन है नंबरार सरी फिप्टीटू नंबर् और उंगली काय किस जीव जे संबंधीत है फिप्टीटू का राइट आंसर हो जाएगा इसके नेक्स्ट कोश्चन है 53 नमबर मानव रक्त में कोलेस्ट्रॉल अस्तर को बढ़ाने में सहायक स्टेटीन तयार होता है 53 का राइट अंसर हो जाएगा सी विसानू से 54 नमबर निमलिकित में से कौन जैब उर्वरक है तो जैब उर्वरक इसमें से कौन साइडीन में से सभी यानि सैनो बेक्टेरिया माइक को राइजा या सह जीवी जिवानू नेक्स्ट कोश्टन है 55 नमबर डियने को देखने के लिए किसका परियोग किया गया यानि डियने क्या है बहुत छोटा है जिसको लोग अपनी आखों से नहीं देख सकते इसके लिए कुछ यान्तर का से देखा गया इसका राइट आंसर क्या था फ्रास्ट ग्रीन से नेक्स्ट कोश्टन है 56 नमबर कवर को किस साइज से समाधित किया जाता है इसका राइट आंसर हो जाएगा ए काइट टीनेज से नेक्स्ट कोश्टन है 57 नमबर primarily का उपियो किया जाता है तो primers का उपियो क्या चीज में किया जाता है PC Admiral नेक्स्ट कोश्टन है 58 नमबर BT 20 का प्रभभाव कि स्की्ट वर्घ पर होता है इसका रही आँसर हो जाएगा 58 का D इन सभी पर याने lapidoption पे कोलियोप्टेरोन पे और डैप्टेशन पे किसी अबादी का स्वरूप निर्भर करता है किसी अबादी का स्वरूप क्या चीज़ पे निर्भर करता है सड़ी यहां पे 58 के बाद 59 होगा न मिस्प्रिंटिंग हो गया है तो 59 क्या है किसी अबादी का सवरूप निर्भर करता है यानि बितरन पर घनत पर जाती है रचना पर या इन में से सभी पर तो इसका राइट आंसर हो जगा इन में से सभी पर नेक्स्ट कोश्चन है 60 नमबर कि किन कार्णों से अबादी सदा परिवर्तन सील होता है तो इसका राइट आंसर हो जगा सी की सुची के लिए नेक्सक को शन है 62 नमबर प्रीथवी समेलन की सवर्स आयोजित हुआ था इसका राइट आंसर हो जैगा भी इसका राइट आंसर हो जगा इन सभी यानि अनुदेशी जीन किर्याविधी का दमनकारी जीन प्रकिर्याविधी का या गिरी संचालन जीन संदस्ट नाकत इसका राइट आसर क्या हो जाएगा इन में से सभी नेक्स्ट कॉस्टिन है 65 नमबर सिकल निसिकल को सिकाय यानि निसिकल सेल अमेनिया बोलते इसको किस परकार का रोग है यानि लिंक संबंधित रोग आटोजोम संबंधित रोग कमी जनित रोग या मेटाबोलिक काडिक चेन संबंधित रोग इसका राइट आंसर हो जागा 65 का ही आप사가 ओटोजों संबंदी रोगा जोके सोया को । कि नेक्स्ट कुश्टे सेक्सीश नमर्ब पड़िपक रिया सुक्रानौ के सिर्ष पर एक टौपिनुमा सनदशना पाई जाते कि क्या कहते हैं यानि एस्पर्म के सीस पर जी टोपिनुमा संदस्टना पाई जाते हैं उसको क्या कहते हैं इसको एक्रोसोम कहते हैं इसका राइट आंसर यह हो जाएगा बाहरी DNA को मेजवान को सिका में लाने है तो किसका उपयोग कर सकते है यानि जीन गन, माइक्रो पेप्टेट या दोनों AB या इनमें से कोई नहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा सी AB दोनों यानि जीन गन और माइक्रो पेप्टेट दोनों का इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी यानि इस तरी दल जो होता है इस्टिग्मा अस्टाइल ओबरी तीनों पाये जाता है इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जीवन की उत्पति येवं विकास से तो हम लोग कितना कोशन फिप्टी वन से लेकर के सैवेंटी तक क्वेशन प्रैक्टिस कर चुके हैं तो मिलते हैं इसी तरह से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सारे स्टूडेंट को ओकी बैबाई अभी तक जो भी छात नए हैं और इंटरमेडियेट के हैं 2022 में 12 का व सेड़ कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ओके बाई बाई टेक केर